पटनास से जदियू कारले में आयोजी जदियू राष्ट्री परिशत की बैठक में मुख्य मंत्री नितीश कुमार शामिल हुए इससे पहले जदियू कारले में जदियू राष्ट्री पदाधुकारी की बैठक हुई जेडियू राश्टी परिशत की बैठक के बाद मुख्यमंत्री नितीष कुमार ने कहा कि एक बाग फिर से ललन सिंग राश्ट्री अध्यक्ष बने हैं उन्होंने कहा कि राश्टी परिशत की बैठक में देशकिर सभी राज्चियों से जदियू के प्रतिनिधी शामिल हुए थे, सभी के साथ बाचीत हुई है, रविवार को जदियू का खुला अधिवेशन होगा और हमने सब लोगों से मिल लिया है, सारी बात कर ली है, तास तो वही है, और फिल एक ओपेन मिटिंग कल होगी इस सब आपको बतावेंगे ललग जी राश्टी अधिया में, वहीं बताएंगे जेडियू की राश्टी परिशत की बैठक में बर फिर से राजीवरंजन सिंग और फल ललन सिंग को पार्टी का राश्टी अधिक्ष चुना गया उन्होंने कहा कि संगठर को मजबूत बनाना प्रात्मिकता है दोबारा राश्टी अधिश मनने पर कहा कि नितेश कुमार का जो इसने मिला है वो अध्भुत है नितेश कुमार से संगश और सत्ता का रिष्टा रहा कि वो सबों को आजादी है सब लोगों को चूट है वो अपने मुद्दा उठाएंगे बैठा खोई जाए तो इसके बात किस बात्रों कि आप लोग तो अभी हिमाचल हार गए दिल्ली हार गए तो उस पर कही नहीं बोल रहे हैं उस पर भी तो अपनी प्रतिकिरिया दे हिम अचल में कितना सीर्ट तीन सो भोट से आडाई सो भोट से जीते हैं तो बहुत चीज है तो उनको भी ओना है इसलिए कि आज कल देखें जिए मीडिया का उप्योग पूरा मीडिया जो है वो पुझी पतियों के हांक मेरा है तो मीडिया आप निस्पक्ष रहा का आँ कि पुझी जी में 2024 में दिखाए पड़े है वेल्कम टू चाचा मामा थंगल है अज्यादकार संजय मिश्रा से भुजारिक्षा है कि वा खाड़े में पूर है और फुल्ट उसको टॉफिसे नवाज है लगता है समाधी लेलिए तॉप टेक्सीमिन जो जोड़े त्छोड़े नहीं मजबूती ही हमारी पहचान